तो आज हम खड़े हैं एक ऐसी गाड़ी के सामने जिसका अभी उतना ज्यादे मार्केट इसने कैप्चर नहीं किया है बट यह कंपीट करती है सब 4 मिटर के अंदर के अंदर की जितनी भी SUVs हैं लाइक नेक्सवन वेगारा से यह कंपीट करती है ब्रिज्जा वेगारा से इस के बरापर देखो रेनॉर का लोगो और यहां पर इसमें SUV टाइप दिखाने के लिए इसमें जो है हैरियर का डिजाइन कॉपी किया गया है यहां पर DRL वेथ इंडिकेटर मिलता है यह है इसके Headlights मैं देख रहा है इसके Headlights BMW से मुझे लग रहा है Copy किया गया है तो BMW वाले Type के Headlights में मिल जाते है यहाँ पर Renault की Badging मिलती है देखो इसका Skid Plate की बात कर लगता है तो यह Dual Tone में Front से गाड़ी मिलती है Skid Plate Black में मिल जाता है Side से बात कर लेते हैं तो भाई लाल कलेर में तो काफी जादे जबर जास्तिल गाड़ी लगती है लंबाई की बात कर लगते हैं तो 49 से 90 mm की लंबी मिलती है Alloyable काफी प्यारे लगते है मेरे को Trust me मेरे को इस गाड़ी का Alloyable काफी जादे प्यारे लगे Renault की जितनी भी गाड़ी या आती है उस अब गाड़ियों में से ये टुक टुक किसले कर रही है Just because ये चाभी मैं लेकर दूर जाऊंगा ये जो गाड़ी है लॉक हो जा रही है और पास आऊंगा तनलॉक हो जा रही है तो इसलिए मैं चाभी वहीं पर रख दिया हूँ एक बार मैं टायर की बात कर लाईता हूँ तो टायर सक्षन यहाँ पर चेक आउट करा देता हूँ एक सब अंचानबे साथ आर सोला तो सोला इंच का ये एलोईविल मिल जाता है इसका टायर सक्षन कुछ ऐसा से मिल जाता है पीछे से मेरे को गाड़ी सबसे जादे प्यारी लगती है जस्ट विकाउस की स्क्रीन रो एलीडी टेल लाइट्स है और ये वालफ सिस्टम देख रहे हो ये काफ़ जादे प्यारी लगती है यहाँ पर रेनॉल्ड की बैजिंग मिल जाती है इसका इस पेर विल चलो काफ़ी गुड़ वाला सिस्टम है यहाँ पर मिलते हैं दो पार्किंग सेंसर बस इसमें जो है क्या समझ रहे हो कैमरा मिसिंग है और यहाँ से एक वार बूट क्लोज कर देते हैं बात कर लाते हैं पीछे रियर डिफॉगर विथ वाइपर आ जाते हैं इस गाड़ी के अंदर पीछे का स्कीट प्लेट जो है यह ग्रे कलर के इसमें मिलता है और साइड से राइट साइड से गाड़ी देख लो एक बार कुछ ऐसे से लगती है यहाँ पर मिलता है आपको फंक्शनल आपको रूफ रेल्स मिल जाते है सार्फिन एंटीना मिलता है पीछे के साइड गाड़ी पे डूल टोन में यह गाड़ी है और एक्स जेड इस मॉडल का नाम है प्राइस के लिए वीडियो में बने रहो कहीं ने कहीं बीच में यह लाष्ट में तुमको प्राइस जरूर बताऊंगा इस गाड़ी का अगर मैं भी बता दूँका तो तुम लोग स्किप करके निकल जाओगे तो चलो एक पर गाड़ी के अंदर चलते हैं और अंदर से बात करते हैं कि क्या फीचर है यहां पर है आपके पावर विंडो के कंट्रोल और पीछे के चाइल्ड अगर विंडो बार बार ना खोलें उसके लिए यहां पर लॉक मिल जाता है यह इसके ओर बीम के जो चीज है तब ही ओन अगी जब गाड़ी के मैं इंजिन स्टार्ट करूँगा तब ही मैं इंजिन स्टार्ट करके दिखाऊंगा उससे पहले मैं स्टेरिंग से बात कर लेता हूं तो पियानो ब्लैक में यहां पर मिल जाता है स्टेरिंग पे आपके स्टेरिंग स्टेरिंग बस इतना दूर एक बित्ता जो है इसको लेधर रैप किया गिया है यहां पर देख लेते हैं तो यह दिस्प्ले काफी सारी चीज़े शू करता है एक बर मैं चेक आउट करता हूं क्या कि यह देखो ट्रिप एर्ट्रिप भी नीचे ठीक है और भी स्टेर मॉनिटर टीपी एमस बाकि सर्विस यह सारी चीज़ यहां पर शो करती है ठीक है नीचे की साइड यह मैनूल गाड़ी है तो आप कुछ में डेड़ पैडल नहीं मिलता है बस क्लच ब्लेक ब्रिक एक्सलरेटर वेकर मिल जाता है और यहां पर मिलता है आपके वाइ पर लेते हैं तो एक बार चेक कर लो ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है इस गाड़ी में यहां पर आपको इंजन स्टाश टॉप का बटन मिल जाता है यह एंडूड ऑटो एपल कारपले कनेक्ट करने का सिस्टम यहां से अगर आप वायर कनेक्ट करके अपने फोन से इस डिवा इस गाड़ी में आता है आपको वायरलेस चार्जर यहां पर आपना फोन रखके आप लोग अपना फोन चार्ज कर सकते हो अगर चाहो तो आफ भी कर सकते हो यह बटन दबा के ठीक है और यह चाभी मैंने दिखा ही दिया था एक बड़ गाड़ी स्टाट करके इस पहले एक उपर के साइड फोर्चूनर के जैसे ठीक है और एक आता है नीचे के साइड नीचे वाला ना कूल है न इल्लोमनेटेड है कोई सिस्टम इसकंदर नहीं मिलता है न ऊपर वाले में यहां टस बोट पर ना पियाज़ प्यानो ब्लैक में चारों तरफ इधर लाइट जल गया इधर लाइट जल गया कि यह गाड़ी में मेरे को काफी प्यारी चीज लगी एक बर मैं इंस्टुमेंटल क्लेस्टर चेक आउट कर देता हूँ ब्रिक दबाके एक बर मैं यह प्रेस करूँगा गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी और यह देखो इस्टार्टी नहीं हुआ थोड़ा टाहिम लेता है इस्टार्ट होने में रेनोल लिखके आ गया इसके उपर यह देख लो यह स्मार्ट फोन इंटिग्रेशन करके बाकी इसमें सिस्टम सेटिंग वेगरा इसमें काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं काफी सारे कहा हूँ सॉरी भस थोडे मोरे से फीचर मिल जाते हैं काफी लगी सा 이 सिस्टम है बहुत यदे लाग कर रहा पितानी क्यों टिक्क है होम वहिकल वहिकल सेटिंग ड्राइविंग इंफो यही सब सिस्टम मिल जाता है फोन और मीडिया के कंट्रोल मिल जाते हैं इसके अंदर तो एक बड़ गाड़ी को बंद करते हैं और चलता हैं पीछे के साइड तो एक बड़ मैं ड्राइबर सीट को अपने कॉर्णिक एड़ परेर बाई मैं तो बलून से ही परेशान हूँ यहां पे देख लो सेम पियानो ब्लैक की फिनिशिंग दी गई है और यहां पे मिल जाता है पावर विंडो के कंट्रोल थोड़ा सा बोटल रखने का स्पेस मिल जाता है और यह फैबिक सीट्स रेड़ नो का लाइक फैबिक जो अंदर आके बात करते हैं पीछे के स्पेस कैसे हैं अंदर थाई सपोर्ट वेगरा तब पीछे के साइड आ चुका हूं यहां पर मिल जाता है रियर पैसेंजर के लिए ऐसी वेंट और यहां पर मिलता है बारा वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट ओ भाई काफी साई से अंदर थाई सपोर्ट मेरे को उतना अच्छा नहीं मिलता है जस्ट बिकॉज कि मेरी हाइट के वाज़े से मैं छे फूट एक इंच का हूं और मेरी हाइट थोड़ी ज्याद है इसलिए मेरे को अंदर थाई सपोर्ट का थोड़ा से इश्यू लग रहा है अधरवाइस सो फ और यह यही थी गाड़ी प्राइस की बात कर लेते हैं तो एक बार आगे चलता हूं और प्राइस इसका बिस्क्राइब करता हूं आपसे बैस गाड़ी का जो है एक शोरूम प्राइस की बात कर रहा है तो छे लाग पचास अजार एक शोरूम यह गाड़ी आती है साथी एक शोरूम आएगी अगर टर्बो में जाओगे आप आटोमेटिक में तो एक शोरूम गाड़ी आएगी बाकि अपने अपने सिटी के कॉर्डिंग तुम लोग ऑन रूट प्राइस चेक कर सकते हो वह तो डिपेंड करता है भाई किस सिटी में तुम रहते हो खेर यहां तक अ कर भाई घस्तक किस इनू यू लओ में